नमस्कार दोस्तो मल्टी टेक चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक देखिए ये LG का मोनीटर है और ये LCD है मैं आपके दिखा रहा हूँ दोस्तो देखिए इसका मोडल नमबर ये है दोस्तो ये मोडल नमबर है हमारे फ्रेंड लोग बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं है कि इसमें इसकुरू नहीं होता है दोस्तो खोलने में थोड़ा संकोच करते हैं तो इसलिए इसके बारे में मैं बता रहा हूँ बहुत इजी है खोलना और इसको रिपेर करना है ये अन नहीं हो रहा है तो इसको कैसे खोला जाए देखिए आगे इसका स्टेप बाई स्टेप मैं दिखा रहा हूँ दोस्तो ध्यान से देखते रहिए कैसे ये ठीक होगा तो दोस्तो देखिए देर ना करते हुए मैं इसको खोलने का पहले तरीका बता रहा हूँ देखिए दोस्तो कैसे खोलता है एगदम इजी प्रोसेस है दोस्तो देखिए देखिए कुछ नहीं करना है बसे इसे इसको डाइबर इस तरह से लिजे और इसको ऐसे खोल दीजे देखिए एगदम इजी खुल गया दोस्तो ये खुल गया अब इसको आगे दिखा रहा हूँ दोस्तों देखिए यह LCD है यह LED नहीं है अब इसको करना क्या है तो देखिए सबसे पहले इसको आपको यह इसको यहां से निकाल लेना है इसको निकाल लेना है फिर इसको बाद आपको देखिए इसको ऐसे उठा लीजिए और उसके बाद फिर यहां से इसको इसका केबल निकालना है तो देखिए इसका बोड जो है यह खोल लीजिए पहले सार लीजिए यह उडाँ पर से जाटास परर एखिए यह खोल्राँ की मीजिए इसको ख माहतते है तो दोस्तों देखिए, यह LCD है, इसका सबसे पहले यह केबल निकाल लेते हैं देखिए, यह केबल निकल गया, फिर इधर से आपको यह केबल निकाल लेना है यह निकल गया, अब यह इसको आप दोस्तों आराम से यह बाहर निकल जाएगा दोस्तों ये थोड़ा सा केवल इस चरह से करके आप इसको निकाल लिए इसको निकल जा अब इसके बाद आप ये भी केवल निकाल लिए और नहीं निकलते हैं तो भी कोई बात नहीं तो दोस्तों मैं आपके बताने जा रहा हूं कि इसमें प्रॉबलम क्या था इसमें कोई खास प्रॉबलम नहीं था आपको बता रहे हैं ये जो पावर का जो ये आपका यहां केवल लगता है पावर साच समधने का तरीका यह इसमीं को दॉक्त कि जो लगा हुआ हाई इस तरह का जीश में होगा यह सबढ़ लीजेए आप कि यह autant है। तो मैंने इसको सोल्ड कर चुका हूं यह शेट ओके होा है तो मैं इसको फीट करके मैं आपको आगे फीट दिखाने जा रहा हूँ कि ये कैसे ठीक हुआ और चला करके इसको दिखाते हैं इसको मैं इसको पूरा कंपलीट हो गया है मैं आपको इसको फीट करके दिखा रहा हूँ आगे बंद कर दो रहा है करें शेयर करें और लोगों को बताएं धन्यवाद जैसी राम